आपने एक कहावत जरूर सुनी होगी कि जैसा देश वैसा वेश, यानी हम जिस नए कल्चर, सोसाइटी या कंट्री में जाकर रहना शुरू करते हैं वहाँ की वेशभूषा और रहन सहन में जाने अनजाने ही ढल जाते हैं। फिर चाहे वहाँ के लोकल ड्रेस कोड को फॉलो करने की कोई मजबूरी या ज़बरदस्ती ना भी हो, तो भी ये फिजिकल चेंजेस अपने आप ही बाय डिफॉल्ट ही आते हैं। ऐसा इसलिए होता है कि लोकल वाइब या परिवेश में एडजस्ट होने का प्रेशर हमारे सबकॉन्शियस माइंड पर लगातार काम करता ही रहता है। तो क्या अलग-अलग ग्रहों की महादशाओं में भी हमारे शरीर में बदलाव आते हैं? जी हाँ, बिल्कुल आते हैं। इतना याद रखें कि किसी भी ग्रह की महादशा में हमारा मन और शरीर उस महादशा के स्वामी की तरह ही सोचता और दिखता है। ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है जिस पर हम आज चर्चा करेंगे। जय श्री राम, जय मां पीताम्बरा। स्वागत है आप सभी का शंखनाद चैनल पर। महादशाओं पर आधारित मेरे बाकी वीडियोस को भी अवश्य ही देखें, लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। शुक्र यानी वीनस को अधिकार दिया गया म्यूजिक, आर्ट, सुंदरता, रोमांस, लग्जरी, पैसा, सेक्स, लाइफस्टाइल, ग्लैमर, अच्छे खाने पीने और सभी सुख सुविधाओं और ऐशो आराम की चीजों पर। हमारे सौर मंडल में भी वीनस सबसे चमकीला और आकर्षक ग्रह माना गया। तो आज के वीडियो में आइए चर्चा करते हैं कि वो कौन से फिजिकल चेंजेस आते हैं आपके शरीर में जब शुक्र महादशा की शुरुआत होती है। देखिए, यहाँ मैं उन लक्षणों की बात करूंगी जो शुक्र महादशा में अधिकतर लोग एक्सपीरियंस करते हैं अपने शरीर में। यदि आप बिल्कुल स्पेसिफिकली जानना चाहते हैं कि आपके साथ शुक्र महादशा में क्या होगा, तो उसके लिए आपकी कुंडली में शुक्र की पोजीशन कैसी है वो जानना बहुत जरूरी है। तो शुक्र महादशा के शुरू होते ही सबसे पहला चेंज जो आपके शरीर पर धीरे धीरे दिखेगा वो है चेहरे पर एक प्यारी सी मुस्कान और शांति यानी कि कामनेस का भाव। जो लोग ketu mahadasha से गुजरे हैं वो जानते हैं कि ये सात साल लोगों को इतना हैरान परेशान करते हैं कि व्यक्ति स्वयं की खूबसूरती पर ध्यान देना एकदम छोड़ देता है। चेहरे पर हमेशा दुख और फ्रस्ट्रेशन के भाव रहते हैं। हालांकि ketu mahadasha के बाद जब शुक्र महादशा फलित होना आरंभ होती है तो लोगों के रुके हुए काम बनने लगते हैं, जीवन में धीरे धीरे खुशियों का आगमन होता है और उसका असर चेहरे पर लाजमी ही दिखता है, एक ग्लो आ जाता है, इंसान फिर से मुस्कुराना शुरू करता है। लेकिन लेकिन जो लोग अभी ये कमेंट करने वाले हैं कि हमारी शुक्र महादशा स्टार्ट हुए छह महीने ऑलरेडी हो चुके हैं और हमारा हाल तो केतु वाला ही चल रहा है, तो प्लीज थोड़ा धीरज रखिए। ये venus mahadasha का पीरियड बीस साल लंबा चलने वाला है। वीनस की महादशा सभी ग्रहों की महादशाओं में सबसे लंबी होती है। अच्छी चीजें और चेंजेस धीरे धीरे अनफोल्ड होंगे। देखिए, ketu mahadasha बहुत छोटी होती है, सिर्फ सात वर्षों की, और एक के बाद एक परिवर्तन फटाफट होते हैं इस केतु की महादशा में। इसीलिए जब केतु के बाद शुक्र की महादशा आरंभ होती है तो लोग इसमें भी यही एक्सपेक्ट करते हैं कि हमें पहले साल में ही सब कुछ मिल जाए। तो प्लीज थोड़ा सा सब्र रखें। एक बार जब दशा संधि का पीरियड निकल जाएगा तो शुक्र के जो लक्षण हैं, जो उसके रिजल्ट्स हैं, वो आपको खुद ब खुद दिखने लग जाएंगे। दशा संधि एक बहुत ही क्रूशियल पीरियड होता है दो महादशाओं के बीच में। ये आखिर होता क्या है और कितने समय तक चलता है, अगर इस विषय पे आप जानकारी चाहते हैं तो मेरी एक प्रीवियस वीडियो से आप अवश्य देखें, उसमें आपको दशा संधि से संबंधित सभी प्रश्नों के उत्तर आराम से मिल जाएंगे। दूसरा फिजिकल ट्रांसफॉर्मेशन जो शुक्र की महादशा में आपको दिखेगा वो है आपकी स्किन पर एक हल्का सा ग्लो आएगा और स्किन कलर आपकी पहले से लाइट हो जाएगी, यानी कि आपका कलर साफ हो जाएगा। देखिए, केतु में त्वचा डल और तपी हुई सी दिखती है, चेहरे पर समय से पहले बुढ़ापा आने लगता है, आंखें भी बुझी बुझी और उदास रहती हैं। लेकिन शुक्र स्वयं की महादशा में जातक को अपनी ही तरह सुंदर और चमकीला बना देता है। हालांकि ये इस पे भी डिपेंड करता है कि आपकी कुंडली में शुक्र का प्लेसमेंट कैसा है। अगर शुक्र की स्थिति बहुत अच्छी है तो आपको मेकअप लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी और आपका चेहरा इतना सुंदर दिखेगा। शुक्र महादशा में बेस्ट और मैक्सिमम रिजल्ट्स पाने के लिए क्या आसान उपाय हम कर सकते हैं, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताइए, मैं अगली वीडियो इसी टॉपिक पे करूंगी। तीसरा बहुत ही इंटरेस्टिंग चेंज जो venus mahadasha में आपके शरीर पर दिखता है वो है आपके बालों का घुंघराला यानी कि कर्ली हो जाना। समुद्र शास्त्र एक प्राचीन ग्रंथ है जो शरीर के लक्षणों पर आधारित है, यानी कि आपके शरीर के जो लक्षण हैं उनसे आपको क्या फल मिलेगा आपके जीवन में। तो इसी महान और प्राचीन ग्रंथ के अनुसार बालों पर दो ग्रहों को अधिकार दिया गया है, एक है मरकरी यानी कि बुध और दूसरा है शुक्र यानी कि वीनस। इसमें भी शुक्र को हेयर फॉलिकल्स पर कंट्रोल दिया गया। यदि आपका शुक्र मजबूत है और अच्छे रिजल्ट्स दे रहा है तो आपके बालों में खूबसूरत से सॉफ्ट कर्ल्स अपने आप बनने लग जाएंगे शुक्र की महादशा में, जो आपकी पर्सनालिटी को ऑपोजिट सेक्स के लिए बहुत ही अट्रैक्टिव बनाएंगे। वहीं अगर आपका शुक्र नीच का है या पीड़ित है और बुरे रिजल्ट्स दे रहा है तो आपके बालों में ऐसे कर्ल्स बनेंगे जो उलझे उलझे रहेंगे और दिखने में बिल्कुल अच्छे नहीं लगेंगे। बुध की महादशा और शुक्र की महादशा ये दो ऐसे पीरियड्स हैं जिसमें जातकों के बाल सबसे सुंदर और वेल ग्रूम्ड दिखते हैं। वहीं ketu mahadasha जब अपने चरम पे पहुंचती है तो बाल साधु सन्यासियों की तरह जटाओं जैसे रूखे, उलझे और भूरे हो जाते हैं। इसके बारे में हम विस्तार से ketu mahadasha में आने वाले शारीरिक बदलावों की वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों, चौथा बदलाव जो शुक्र महादशा में आप खुद देखेंगे वो ये कि आपके कपड़ों का रंग और पहनने का स्टाइल एकदम चेंज हो जाएगा। देखिए, हर ग्रह को अलग-अलग रंग दर्शाते हैं, जैसे कि शनि को काला, सूर्य को लाल, मंगल को चटक सिंदूरी, बुध को हरा, बृहस्पति को पीला, केतु को भगवा या चितकबरा, राहु को नीला, स्लेटी वगैरह। वैसे ही शुक्र के रंग हैं उजला सफेद और हल्का गुलाबी, जिसे हम बेबी पिंक कहते हैं। शुक्र महादशा में लोगों की पसंद और पर्सनल स्टाइल में ड्रास्टिक चेंज आता है। ketu mahadasha में जहां वो गंदे फटे मटमैले सस्ते और गाढ़े गाढ़े रंगों के कपड़े पहनते थे, वहीं शुक्र की महादशा में उन्हें हल्के शीतल सफेद और गुलाबी रंगों के कपड़े पहनने का मन होता है। और यकीन जानिए, यदि आप वाकई अपने स्वयं की venus mahadasha में ऐसे सफेद और गुलाबी वस्त्रों को धारण करते हैं तो इससे आपके शुक्र को बल मिलता है, आपके शारीरिक आकर्षण में वृद्धि होती है, लोग आपसे अट्रैक्ट होते हैं। और सिर्फ रंगों की चॉइस में ही डिफरेंस नहीं आता, बल्कि venus mahadasha में जातकों को महंगे ब्रांडेड डिजाइनर और सोफिस्टिकेटेड मटेरियल के कपड़े पसंद आने लगते हैं। इसके अलावा डिजाइनर जूते, हैंडबैग्स और इम्पोर्टेड मेकअप खरीदने के लिए आप ललचाएंगे, क्योंकि लग्जूरियस लाइफस्टाइल की चीजें शुक्र के अंतर्गत आती हैं। शुक्र की महादशा में लोग डायमंड ज्वेलरी भी बहुत ज्यादा पहनना शुरू कर देते हैं। शुक्र का जो पत्थर है, यानी कि जो उसका रत्न है, वो डायमंड और ओपेल है। तो जब शुक्र की महादशा आप पर आएगी तो स्वाभाविक रूप से आपका जो आकर्षण है वो ओपेल और डायमंड की तरफ जाएगा ही। शुक्र महादशा में आने वाला पांचवा फिजिकल चेंज है वजन का बढ़ना। वैसे तो जिस ग्रह को वजन बढ़ने का मुख्य कारण माना जाता है वो है बृहस्पति। बृहस्पति वृद्धि के कारक हैं। जब बुरा असर देते हैं तो कोलेस्ट्रॉल, मोटापा, ब्लड प्रेशर में वृद्धि करते हैं। हालांकि शुक्र के पीरियड में वेट गेन का जो कारण है वो एकदम सिंपल है। शुक्र भोग विलास का प्लैनेट है और जो प्रॉब्लम्स भी वो देता है वो इसी भोग विलास के बाद ही आती है। वो कैसे? वो ऐसे कि शुक्र में लोग अच्छे और गरिष्ठ पकवान महंगे महंगे रेस्टोरेंट्स में खाने के शौकीन हो जाते हैं, बहुत जंक फूड खाते हैं, प्रोसेस्ड फूड खाते हैं। जाहिर है शुक्र महादशा में परिस्थितियां ही ऐसे बनती हैं कि व्यक्ति का सारा ध्यान बस मटेरियलिस्टिक कंफर्ट्स और ऐशो आराम पर ही रहता है। मीठा भी इस समय लोग बहुत ज्यादा खाते हैं, इससे शुगर और वजन बढ़ने की दिक्कतें आगे आती हैं। वीनस वैसे सेक्सुअल डिजीजेस भी देता है क्योंकि लोग इश्क मोहब्बत में हद से ज्यादा मशगूल हो जाते हैं। शुक्र से ही शुक्राणु शब्द की उत्पत्ति हुई, यानी Venus affects your sexual life and sperm count. जिनका शुक्र कमजोर होता है उन्हें अक्सर लो स्पर्म काउंट की दिक्कत होती है। इसके अलावा कमजोर शुक्र वालों की या तो आसानी से शादी नहीं हो पाती या उनका वैवाहिक जीवन रूखा सूखा सा रहता है विदाउट एनी रोमांस और लव। इसीलिए venus mahadasha में अपने खाने पीने का विशेष ध्यान रखना बहुत जरूरी है और एक ही पार्टनर से लॉयल रहना भी क्रिटिकल है, वरना शुक्र में किए गए बुरे काम आपकी जिंदगी बर्बाद कर सकते हैं।
तो ये तो थे कुछ कॉमन शारीरिक बदलाव जो शुक्र की महादशा में अमूमन देखे जाते हैं। शुक्र की महादशा में और क्या-क्या बदलाव आते हैं आपकी जिंदगी में, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और अगर ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि जब मैं कोई नया वीडियो डालूंगी आपके पास उसका नोटिफिकेशन आएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, जय मां पीताम्बरा।